Hello everyone, Akash Rao from this side. So test 04 का अनाउंसमेंट तो मैंने कर दिया है, लेकिन test 04 में जो क्वेश्चन टाइप क्या आने वाला है वो मैं सोच रहा था कि आपको पहले वीडियो के फॉर्म में पहले सभी को बता दूं, क्योंकि ये थोड़ा डिफरेंट होने वाला है। क्योंकि आ, मैं चैप्टर का टेस्ट नहीं ले रहा हूँ, हिंदी साहित्य का इतिहास और पत्र लेखन का टेस्ट ले रहा हूँ। अगर अभी भी आपने test 04 का अनाउंसमेंट का वीडियो नहीं देखा है तो एक दो वीडियो पहले ही मैंने ये डाला था, आप उसको चैनल पर जाकर देख सकते हो उस वीडियो को, तो उसे आप देख लो, उसमें और भी अच्छे से डिटेल्स है। इसमें मैं जस्ट क्वेश्चन टाइप्स क्या आने वाले ये बताऊंगा और ऐसा मैं क्यों देने वाला हूँ उसका रीजन भी बताऊंगा, एक एग्जाम्पल भी दूंगा आपको वैसा क्यों मैं देने वाला हूँ, और इसमें आपका ही बेनिफिट होने वाला है, इसीलिए आपके कन्वीनियंस के अनुसार मैं ये चीज़ें देने वाला हूँ। तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन का टाइप क्या होगा। पहले तो ये सभी चीज़ें क्लियर है कि आपका टेस्ट कब होगा। देखो test 04 जो हिंदी साहित्य का इतिहास का होगा और पत्र लेखन का होगा, और ये टेस्ट जो है आपका 20 सितंबर को होने वाला है, 2020 को होगा। आ, इसकी टाइमिंग जो है 12 पीएम है। टेस्ट लगभग बारह पीएम से लेके 1:30 पीएम तक चलने वाली है, एक घंटे। और आपको 1:35 में जो है आपको पेपर जो है आ, मुझे सेंड कर देना है। फ़ोटो यार प्लीज़ क्लियर लेना, जैसे ये वीडियो आप देख रहे हो तो कैमरा के नीचे वीडियो है, आ, कॉपी है तो कितना क्लियर फ़ोटो आ रहा है उस तरह से देना। धुंधला आ जाता है, क्वालिटी ख़राब होता है तो मुझे पढ़ने में दिक्कत आती है। और ऊपर आप पेज नंबर लिख देना, क्योंकि बहुत से लोग सीरियल वाइज ही मुझे पेपर सेंड करते हैं, 1 2 3 4 पेज का, लेकिन जब वो सेंड होकर मेरे पास आता है तो ऐसे आता है कि फर्स्ट नंबर पेज तो आया और पहला पेज के बाद तीसरा पेज आ गया, फिर दूसरा आया, फिर पांचवा नंबर पेज आ गया, तो जैसे तैसे आता है तो मैं समझ नहीं पाता हूँ कि कौन सा पेज कौन सा है। तो बट ऊपर अगर पेज नंबर लिखा रहेगा तब तो मुझे आराम होगा ना चेक करने में। चलो 1 है, अब आ, अगर सीरियल इधर उधर भी हो गया फोटो में तो मैं ढूंढ लूँगा पेज नंबर 2 कहाँ है। तो ये थोड़ा आप लोग ज़रूर करना। और यहाँ पे क्वेश्चन टाइप में देखो क्या होगा, हिंदी साहित्य का इतिहास है ना, तो इसमें देखो लॉन्ग क्वेश्चन मैं देने वाला हूँ, और आपके एग्जामिनेशन में देखो 5 मार्क्स का लॉन्ग क्वेश्चन आने वाला है, तो वो मैं उसी तरह से देने वाला हूँ 5 मार्क्स का। और आपके एग्जामिनेशन में जो है एमसीक्यू आएगा, 5 आएगा, तो वही 5 मार्क्स का एमसीक्यू आने वाला है 5, तो इसको 1 कर दो, एक एक मार्क्स करके आएगा। यहीं पर मैं चेंज करता हूँ एसएक्यू, इसको मैं शॉर्ट आंसर टाइप में दूंगा, आपको आंसर लिखना होगा, एमसीक्यू मैं नहीं दूंगा, एग्जाम में आता है बट मैं नहीं दूंगा। अगर मैं एमसीक्यू दूंगा तो इससे आपका ही खराबी है, तो आपका ही खराबी होगा, तो इसको ही बचाने के लिए मैं आपको एसएक्यू का फॉर्म में दूंगा। क्यों दूंगा इसका रीजन मैं बताता हूँ।
सपोज that अगर मैं एमसीक्यूज में देता हूँ तो उसके चार ऑप्शन हो गए, ए बी सी डी होते हैं और यहाँ पे बॉक्स होते हैं, एग्जाम में होते हैं लिखने के लिए। तो मान लो जिसने नहीं पढ़ा है या जिसने पढ़ा है, अगर आपने पढ़ा है सपोज that उसका आंसर जो होगा सी होगा, आपने यहाँ पे यहाँ पर या एग्जामिनेशन में आपने सी लिखा, लेकिन जिसने नहीं पढ़ा है वो भी कहीं ना कहीं वो तुक्का तो लगाएगा, तुक्का लगाना ही चाहिए अगर नहीं आंसर आता है तो। और वो एग्जामिनेशन सेंटर में, यहाँ नहीं करना। एग्जाम में अगर नहीं आता है आंसर तो खाली छोड़कर मत आओ। नेगेटिव मार्किंग जो है और वो तो होती नहीं है एग्जामिनेशन में, तो खाली क्यों छोड़कर आना, किसी में भी मार दो। अगर आपने तुक्का मार दिया सी में जय माता दी, जैसे आमतौर पे बोला जाता है, तो जय माता दी सी पे मार दिया तो यार देखो अगर सी सही हो जाता तो ये एग्जाम में करना। बट अभी मैं इसीलिए ऐसे क्यों देता हूँ दूंगा, क्योंकि मुझे पता है कि एमसीक्यू दूंगा तो बहुत से स्टूडेंट ऐसे हैं जो पढ़ कर नहीं आएंगे, जो एमसीक्यू या, आ, याद करके नहीं आएंगे, तो उस वो क्या करने वाले हैं मुझे पता है। आ, मैं टेस्ट ले चुका हूँ, लेता रहता हूँ, मुझे पता है, सभी का पेपर देखता हूँ तो मुझे पता है कि वो बहुत से लोग तुक्का मार देते हैं। क्योंकि अगर मैं दिया हूँ पाँच एमसीक्यू, उसमें उसका चार गलत है, एक सही है, तो यार ऐसे स्टूडेंट को मैं क्या समझोगे कि ये जो एक सही हुआ है वो मतलब कैसे भी सही हो गया, लेकिन वो जो चार पे वो टिक मारा वो तुक्का ही मारा होगा जैसे तैसे, याद तो होने वाला है नहीं उसको। तो इसी चीज़ को मैं रोकने के लिए कि जो याद है उसको ही लिखना होता है, इसीलिए मैं आपको एमसीक्यू नहीं देकर ऐसे क्यों देने वाला हूँ, इसको समझो। एग्जाम में तो आपका एमसीक्यू आएगा, मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर आप तुक्काबाजी ना करो, इसीलिए ऐसे क्यों दूंगा, क्योंकि यार टेस्ट जो होता है आपके प्री बोर्ड टेस्ट हो चाहे कोचिंग का टेस्ट हो, मेरे यहाँ का टेस्ट हो, ये क्या होता है, ये आपका प्रैक्टिस करने का टेस्ट होता है, प्रैक्टिस करना होता है for the final HS exam. अगर आप प्रैक्टिस ही इस तरह करोगे, तुक्का मार मार के, बिना पढ़े प्रैक्टिस कर रहे हो, तुक्का मार रहे हो, तो HS exam में भी तो यही परिणाम आने वाला है। HS exam में भी तो यही करने जा, जाओगे, जाकर वहाँ तुक्का मारोगे। तो इसको ही बचाने के लिए मैं ऐसे ले ऐसे क्यों मैं देता हूँ, क्योंकि आप याद करके लिखो, क्योंकि अगर एमसीक्यू है तो क्या उसमें याद करना नहीं पड़ता है क्या? ऑब्वियसली उसमें भी तो याद करना है। जो पढ़े लिखे पढ़ लिख कर नहीं जाएंगे वो तो तुक्का मारेंगे, लेकिन जिनको आंसर पता होगा यार सी आंसर है तो ये आंसर याद ही तो है, तो ऐसे क्यों में क्या होगा, इसमें भी तो आंसर को याद रहना चाहिए। इसमें क्या होता है, आपका जो सही होता है उसको आप बॉक्स में यहाँ लिख देते हो, बट ऐसे क्यों में क्या होगा, उसी को मेहनत करके जो है आप थोड़ा एक लाइन लिखते हो जो कि आपको एग्जाम में आएगा। कहानी में जो नशा कहानी है, भाई बहन, और कविता में कबीरदास के आ, पद है, उसके बाद तुलसीदास, ये सब जो भी है वहाँ पर भी एक मार्क्स के ऐसे क्यों तो आते ही हैं लिखने के लिए, तो वो तो आपको लिखना ही है। तो इसीलिए मैं ये चीज़ करने वाला हूँ। और मान लो एग्जाम में इस बार अगर एमसीक्यू आ रहा है और नेक्स्ट ईयर एग्जाम में आपका वो ऐसे क्यू में कर देगा, तो क्या आप बोलोगे ये ये बहुत ज़्यादा चेंज हो गया है क्या? नहीं, कुछ चेंज तो नहीं हुआ है। एमसीक्यू में भी आप आंसर को याद करके ही जाते थे, एसएक्यू में भी आंसर को याद करके ही जाते हो।
फ़र्क इतना है कि एमसीक्यू में चार ऑप्शन दिए होते हैं और आपको टिक लगा देना होता है, बॉक्स में लिखना होता है। और एसएक्यू में क्या होता है कि वही आंसर जो आपको याद है उसको आपको लिखना होता है। जस्ट फॉर एन एग्जाम्पल, मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ कि मैथिली शरण गुप्त किस युग के साहित्यकार माने जाते हैं। ये आपके 2015 में एचएस में ही क्वेश्चन आया था। तो देखो, मैथिली शरण गुप्त किस युग के साहित्यकार माने जाते हैं, सपोज यहाँ पे क्वेश्चन है और उसके मान लो ऑप्शंस हैं कि वो भारतेंदु युग के माने जाते हैं, प्रगतिवादी युग के माने जाते हैं, या द्विवेदी युग के माने जाते हैं, या छायावादी युग के माने जाते हैं। तो इसका आंसर तो याद होना ही चाहिए। अगर याद नहीं है तो तुक्का मार देगा सभी लोग, लेकिन इसका आंसर तो याद होना चाहिए। या देखो, मैथिली शरण गुप्त जी जो है वो द्विवेदी युग के कवि, तो जिनका द्विवेदी युग मान लो यहाँ सी पर द्विवेदी युग है तो सी जिसको पता है वो तो सी लिख देगा। और अगर आपको ऐसे क्यों मिल रहा है तो उसमें कष्ट क्या है, आप उसमें आप उसमें यहाँ पे द्विवेदी युग लिख दो, यहाँ पे आप द्विवेदी युग लिख दो इजीली, एक ही बात है। तो याद तो दोनों ही जगह करना होता है, इसीलिए मैं यहाँ पे आप तुक्का ना मारो, माने आपका प्रैक्टिस या आपका हैबिट खराब ना हो जाए, तुक्का मारने की हैबिट ना लग जाए, इसी को बचाने के लिए मैं आपके लिए ऐसे क्यों ले रहा हूँ। तो इसमें आपकी ही भलाई है। तो आप लोग आई होप आपको जो है पूरी चीज़ें समझ में आ गई होगी कि क्यों मैं ऐसे क्यों ले रहा हूँ। आप यहाँ पे बात को समझो, क्योंकि मैं चाह रहा हूँ आप आंसर को याद करो, तुक्के के भरोसे पे मत रहो कि चलो ना एमसीक्यू तो आने वाला हिंदी साहित्य के इतिहास में टेस्ट में जय माता दी करूंगा, जय श्री राम करूंगा और इसमें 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 ए बी सी डी ऐसे ऐसे करके तुक्का मारकर आ जाऊंगा, कुछ तो सही होगा कुछ गलत होगा। तो ये चीज़ मत करो, इसी को चीज़ से बचाने के लिए मैं ये चीज़ कर रहा हूँ। तो इस पर थोड़ा ज़्यादा फोकस करें, इसी चीज़ के लिए मैं ये स्पेशली वीडियो बनाकर आपको ये समझा रहा हूँ। अचानक से मैं Telegram group पे अगर लिख देता कि ऐसे क्यों मैं दूंगा तो सभी लोग गुस्सा हो जाते, क्यों ऐसा दिए सर, क्यों ऐसा कर रहे हो, और, और टेस्ट में अचानक से आ जाता बिना बताए तो भी आप डर जाते, ये क्या हो गया, ऐसे क्यों कैसे आ गया, मैं तो तुक्का मारने के भरोसे आया था लेकिन यहाँ तो आंसर लिखने को आ गया। इसीलिए मैं ये पहले आपको बता रहा हूँ और एक्सप्लेन भी कर रहा हूँ। तो यार देखो, हिंदी साहित्य के इतिहास का लॉन्ग क्वेश्चन मैं दूंगा और ऐसे क्यों दूंगा, एंड जो है पत्र लेखन जो है वो आपका जो दस मार्क्स का होता है तो मैं भी उसका दस मार्क्स ही दूंगा आपको। एक लिखने हैं इसका दस मार्क्स, इसका टाइम टेबल आप देख लेना कि किसमें इसका लॉन्ग क्वेश्चन में कितना टाइम देना होता है, एक पत्र लेखन में कितना टाइम हो, देना होता है। आप टाइम मैनेजमेंट का वीडियो भी चैनल पर है हिंदी और इंग्लिश दोनों के लिए, आप उसे भी जा कर के देख लेना। तो यही चीज़ें बतानी थी। अगर अब भी कोई दिक्कत आती है, कुछ प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट करो, मैं कमेंट में रिप्लाई दे दूंगा।
आई होप मैंने सब कुछ बता दिया, सब कुछ आपको क्लियर हो गया। मैं एमसीक्यू नहीं दूंगा, फिर से मैं बता रहा हूँ एमसीक्यू नहीं दूंगा। क्यों नहीं दूंगा, अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो पूरा देखो, आपको समझ में आ जाएगा। ऐसे क्यों दूंगा, आपकी भलाई के लिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata and bye bye, wishing you all the very best. पढ़ाई करते रहिए। Test 04 में टाइम पे मिल, टाइम पर आ जाइएगा, टाइम पर एकदम ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट पे आप लोग रेडी हो जाइएगा, मतलब सीट पे बैठ जाइएगा जहाँ भी बैठना है। टेस्ट को घड़ी वगैरह लेकर, पानी वगैरह लेकर टेस्ट स्टार्ट होगा 12 बजे, आप लोग टेस्ट दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।